Hello students, welcome to my channel. This is Roshan Sir Maths. My dear students, अगर आप इस चैनल पे पहली बार हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक और शेयर भी कर देना, क्योंकि आप सभी जानते हैं इस चैनल पे मैं मैथमेटिक्स तेलुगु के अलावा और जो भी एजुकेशन से रिलेटेड आर्टिकल है तुरंत आपके लिए मैं अपलोड करता हूं, ताकि आप हर चीज़ से आगाह रह जाए। एक अभी अभी एक अपडेट आया है, आप देख सकते हैं। जैसे हम सभी जानते हैं कि थर्ड अप्रैल से टेंथ क्लास के बोर्ड एग्ज़ाम स्टार्ट हो रहे हैं, तो सभी सब्जेक्ट के लिए क्लियर है, लेकिन फिज़िक्स और बायोलॉजी को लेकर थोड़ा कन्फ्यूजन था स्टूडेंट्स में कि पेपर एक साथ आएगा या पेपर अलग-अलग आएगा और पेपर के लिए कितना टाइम दिए दिया जाएगा। बहुत सारे कन्फ्यूजन्स थे। तो फाइनली उस कन्फ्यूजन को दूर करने के लिए एक अपडेट आया है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो सबसे पहली बात, गवर्नमेंट की तरफ से ये डिसाइड किया गया है कि फ़िज़िक्स और बायोलॉजी का पेपर 90-90 मिनट्स आपको टाइम दिया जाएगा दोनों के लिए, one and half hour, one and half hour. और ऑब्जेक्टिव टाइप 15 मिनट्स बिफोर आपको दिया जाएगा। जैसे दूसरे सब्जेक्ट आपको 30 मिनट्स का टाइम दिया जाता था ऑब्जेक्टिव के लिए, क्योंकि एक ही पेपर हुआ करता था, लेकिन यहाँ पर आपके लिए फिज़िक्स और बायोलॉजी दो पेपर होने की वजह से दोनों को हाफ एन आवर को डिवाइड कर दिया गया है दो सब्जेक्ट के लिए, 15 मिनट्स और 15 मिनट्स आपको दिया जाएगा। तो 10 क्वेश्चंस आपको दिए जाएंगे, वो 10 क्वेश्चंस मल्टीपल चॉइस होंगे, आपको 15 मिनट्स में लिखना होगा। और दूसरी बात रहेगी कि पेपर दोनों का सेपरेट दिया जाएगा। फिजिक्स का पेपर सेपरेट दिया जाएगा जिसको 90 मिनट्स टाइम दिया जाएगा, और बायोलॉजिकल साइंस का सेपरेट टाइम दिया जाएगा और 90 मिनट्स, और जिसका भी सेपरेट पेपर आपको दिया जाएगा। अब ये सस्पेंस है कि दोनों पेपर के बीच में कुछ गैप दिया जाएगा या दोनों पेपर साथ साथ रहेंगे, क्योंकि यहाँ पर तो न्यूज़ के हिसाब से आपको कोई भी गैप नहीं दिया जाएगा। जैसे फिजिक्स का एग्ज़ाम होता है, बायोलॉजी का एग्ज़ाम साथ ही आपको दिया जाएगा। तो ये एक कन्फ्यूजन था स्टूडेंट्स में। उम्मीद करता हूँ कि इस वीडियो के द्वारा, इस वीडियो के ज़रिए आपका कन्फ्यूजन दूर हो गया होगा। और इसी तरीके के अपडेट्स अगर आप चाहते हैं तो इस चैनल पे बने रहिए और कमेंट करके कुछ और डाउट है तो आप पूछ सकते हैं। ऑल द बेस्ट सभी स्टूडेंट, अपनी तैयारी जारी रखिए, बहुत कम टाइम रह गया है आपके लिए। उम्मीद करते हैं सब अच्छे मार्क्स से पास हो जाए, चाहे एवरेज स्टूडेंट्स हो गया अच्छा क्लेवर स्टूडेंट हो या लो स्टूडेंट हो, सभी उतना ही टाइम लगाए हैं, उतना ही टाइम पढ़े हैं और वही सब्जेक्ट पढ़े हैं और वही टीचर सभी को पढ़ाए हैं। तो उम्मीद करते हैं कि सभी स्टूडेंट्स किसी तरह इस साल पास हो। हम सभी दुआ करेंगे कि सभी स्टूडेंट अच्छे मार्क्स से पास हो। All the best.